जय माता दी दोस्तों, gharelu khabar चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हैं आप लोग यह बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें, माता रानी सबका कल्याण करेंगे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि सकट चौथ व्रत वाले दिन क्या खाना चाहिए और क्या नहीं खाना चाहिए। साथ ही साथ हम बताएंगे कि सकट चौथ का व्रत कब रखना है। साथ ही साथ हम बताएंगे सकट चौथ व्रत का शुभ मुहूर्त, चंद्रोदय का समय क्या होगा। वीडियो में लास्ट तक बने रहे। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए। चैनल पर पहली बार आए हैं और अभी तक आपने gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल बटन को प्रेस कर लीजिए। इससे यह होगा कि आने वाले सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको सही समय पर प्राप्त हो जाएंगे। दोस्तों, भगवान गणेश के लिए किए जाने वाले व्रतों में संकष्टी चतुर्थी व्रत काफी प्रचलित है। संकष्टी चतुर्थी का व्रत माघ महीने की चतुर्थी तिथि को मनाया जाता है। इस दिन माताएं संतान की लंबी उम्र की कामना के लिए निर्जला व्रत रखती है। ऐसी मान्यता है कि जो माताएं सकट चौथ के दिन निर्जला व्रत रखती है और पूरी श्रद्धा से भगवान गणेश की पूजा आराधना करती है तो उनकी संतान हमेशा निरोग रहती है। यह व्रत करने वालों पर भगवान गणेश की कृपा विशेष होती है। कहा जाता है कि इस दिन भगवान गणेश और चंद्रमा की पूजा करने से सारी मनोकामनाएं पूर्ण होती है। इस दिन किए जाने वाले कुछ खास उपाय से जीवन में आने वाले सभी विघ्न दूर होते हैं और घर में सुख समृद्धि का वास होता है। आपको बता दें कि इस साल साल 2024 में सकट चौथ का व्रत 29 जनवरी को रखा जाएगा। इस दिन चंद्रोदय का समय रात्रि आठ बजकर बावन मिनट पे होगा। हालांकि अलग-अलग शहरों में चांद निकलने के समय में थोड़ा अंतर हो सकता है। अब चलिए बात करते हैं कि सकट चौथ व्रत वाले दिन आपको क्या खाना चाहिए और किन चीजों को खाने से परहेज करना चाहिए। सबसे पहले आपको बता दें कि यह व्रत निर्जला रखा जाता है और शाम को चंद्रमा को अर्घ देने के बाद ही फलाहार किया जाता है। चंद्रमा को अर्घ देने के बाद आप फलाहार ले सकते हैं और कुछ लोग अन्न का सेवन भी करते हैं, लेकिन आप जो भी खाएंगे आपको मीठा ही खाना है। आज के दिन भूल कर भी आपको चंद्रमा की पूजा के बाद भी सेंधा नमक या साधारण नमक का इस्तेमाल नहीं करना है। रात्रि में चंद्रमा पूजन के बाद जो भी खाएं आपको मीठा ही खाना है। कुछ लोग शकरकंदी और दूध खाते हैं, लेकिन ऐसी मान्यता है कि सकट चौथ व्रत वाले दिन आपको पारन में शकरकंद नहीं खाना चाहिए, लेकिन कुछ लोग खाते हैं। तो जैसे आपके घर में प्रचलन है, प्रथा चलते आ रही है, आपको वैसे ही करना है। कुछ लोग चंद्रमा पूजन के बाद तिल और गुड़ का सेवन करते हैं। इस दिन आपको भूल कर भी गाजर, मूली, अदरक इत्यादि का सेवन नहीं करना है। आपने व्रत नहीं भी रखा हो तो मांस, मदिरा, प्याज, लहसुन का इस्तेमाल अपने खाने पीने की चीजों में नहीं करनी है।
तो दोस्तों, अगर आपने सकट चौथ का व्रत रखा है तो अन्न का सेवन आपको नहीं करना है, साधारण नमक या सेंधा नमक का भी इस्तेमाल नहीं करना है। आपको पूरे दिन निर्जला व्रत रखना होगा और रात्रि में जब चंद्रमा का उदय हो तो आप चंद्रमा की पूजा कर चंद्रमा को अर्घ देने के बाद फलाहार ग्रहण कर सकते हैं। इसके बाद अगर आप अन्न का सेवन करना है तो आप चूड़ा दही, चूड़ा दूध, शकरकंदी दूध इत्यादि का सेवन कर सकते हैं। पारन में आप तिल और गुड़ का भी पारन कर सकते हैं। उम्मीद करती हूँ कि आज की जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे इस gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks.